Hello and good evening everyone, welcome back to the channel. Trial balance हमने स्टार्ट किया था पिछली क्लास में, हमने क्या पढ़ रखा है, ट्रायल बैलेंस का बेसिक स्टार्ट किया, जहां पर how to prepare trial balance, why do we prepare trial balance, trial balance में लेजर के बैलेंसेस अगर दिए हो तो कैसे उसको पुट करते हैं और मैच कराते हैं। आज हम पढ़ेंगे दूसरे टाइप का क्वेश्चन, जहां पर पहला हम एरर लेंगे कि जैसे आपने पिछली क्लास में पढ़ा था कि भाई ट्रायल बैलेंस में हम असेट्स को डेबिट करते हैं, लाइबिलिटीज के अकाउंट को क्रेडिट करेंगे, कैपिटल को क्रेडिट करेंगे, एक्सपेंस एंड लॉसेस को डेबिट करेंगे और इनकम गेन को क्रेडिट करेंगे और ट्रायल बैलेंस मैच हो जाएगा अगर आपने सब चीज सही किया होगा। What if आपने कुछ गड़बड़ की हो, कुछ भी गड़बड़ हो सकती है और आपने पूरा एफर्ट लगा दिया और ट्रायल बैलेंस ना मैच कर रहा हो, तब क्या करेंगे? तो ऐसे में आप कोशिश करेंगे, दो टाइप के क्वेश्चन आपके पास आएंगे। एक तो क्वेश्चन दिया होगा कि जहां पर Accounts को या आपको जो क्वेश्चन में ट्रायल बैलेंस दिया है वो किसी इनएक्सपीरियंस्ड अकाउंटेंट ने बनाया था, हमारे आपके जैसा, जिससे ट्रायल बैलेंस सही से बन नहीं पाया। मैच तो करा दिया, जैसे आप एग्जाम में कराते हो आंसर लाने के लिए मैच तो कैसे भी करा दोगे, तो वही काम किसी अकाउंटेंट ने किया होगा, आपको उसकी गलती पकड़नी और सुधारनी है। सुधारने में क्या हो सकता है, दो चांसेस कि आपने जो ट्रायल बैलेंस बनाया था वो उसने करेक्ट इनकरेक्ट बनाया था, आप उसको करेक्ट कर दोगे। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि आप सब चीज सही कर रहे होगे, उसके बाद भी ट्रायल बैलेंस मैच नहीं कर रहा, टोटल बराबर नहीं आ रहे। तो ऐसे में इंस्टेड ऑफ वेस्टिंग टाइम आप क्या करोगे, जितना भी डिफरेंस आ रहा है, जिस भी साइड आ रहा है, मान लीजिए इधर का टोटल आ रहा है एक लाख और इधर का टोटल आ रहा है क्रेडिट का सिर्फ नाइन्टी फाइव, तो पांच हजार का डिफरेंस बच रहा है किस साइड, क्रेडिट साइड। तो आप उस डिफरेंस को क्या लिख दोगे, एक नए अकाउंट के नाम पे, जिसको बोलते हैं सस्पेंस अकाउंट। किस नाम से? सस्पेंस अकाउंट के नाम से आप उतना डिफरेंस जिस साइड भी बच रहा होगा, अगर डेबिट में बच रहा है तो डेबिट में, क्रेडिट में बच रहा है तो क्रेडिट अकाउंट में लिख के टोटल को मैच करा दोगे। एग्जाम में ये बहुत अच्छा लगता है बच्चों को कि मैच करा दिया सर, मैच हो गया। कैसे मैच हो गया? सस्पेंस अकाउंट। अरे गलत अकाउंट से सस्पेंस बनाओगे तो मैच माना नहीं जाएगा। अगर क्वेश्चन की नीड होगी सस्पेंस तभी बनेगा, नहीं तो नहीं बनेगा। तो आज इसी टॉपिक के ऊपर हम क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, देखते हैं आगे का प्रोसीजर। तो आपके लिए दो क्वेश्चन लेके आए हैं। देखिए पहला क्वेश्चन हमारे पास, correct the following trial balance. जो ट्रायल बैलेंस दिया है ये इनकरेक्ट है, देखेंगे आप दोनों साइड मैच कर रही है लेकिन ये गलत है। क्यों गलत है? इसमें कुछ गड़बड़ होगी, इसको आपको सही करना है। सही करने के लिए हम क्या करेंगे, ट्रायल बैलेंस बनाएंगे भाई। तो जल्दी से आप एक ट्रायल बैलेंस बना लीजिए, एक फॉर्मेट बनाते हैं हम। तो एक ट्रायल बैलेंस का फॉर्मेट बनाएंगे, सही गलत सब इसी में सही कर देंगे भाई। तो ऊपर हेडिंग के बिना कोई काम नहीं करेंगे। ट्रायल बैलेंस एज ऑन डेट लिखेंगे, name of accounts, LF, debit का बैलेंस, क्रेडिट का बैलेंस। थोड़ा सा स्पेस और यूटिलाइज कर लेते हैं इधर कि इन केस अगर हमको जगह कम पड़ गई। ठीक है, अब आ जाते हैं क्वेश्चन पर वापस। देखिए तो क्या क्या है नेम ऑफ Accounts में। सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे, डेट दी नहीं थी तो डेट नहीं लिखेंगे, जितने भी Accounts हैं सबके नाम लिख लेते हैं एक करके। ओपनिंग स्टॉक सबसे पहले एक लाख दो हजार छह सौ रुपए, ओपनिंग स्टॉक असेट होता है, डेबिट बैलेंस रहेगा तो ओपनिंग स्टॉक एक लाख दो हजार छह सौ रुपए डेबिट बैलेंस। इन्होंने जिधर भी लिखा है उससे हमें नहीं मतलब। रिटर्न आउटवर्ड, रिटर्न आउटवर्ड होता है परचेज रिटर्न, परचेज रिटर्न हमेशा क्रेडिट बैलेंस है। परचेज हम करते हैं तो एक्सपेंस है तो डेबिट होता है, लेकिन रिटर्न आ रहा है तुम्हारे लिए इनकम है, इसलिए ये गलती की है। देखिए उन्होंने 48,000 का परचेज रिटर्न जो है रिटर्न आउटवर्ड या जिसको आप बोलते हैं परचेज रिटर्न, इसका हमेशा होगा क्रेडिट बैलेंस, लेकिन इन्होंने गलती से डेबिट में लिख दिया, तो आप सही करोगे तो क्रेडिट में लिखोगे। ये गड़बड़ थी एक, तो पहली गड़बड़ पता चल गई। सैलरीज अकाउंट डेबिट में है छत्तीस हजार रुपए, ये सही है, एक्सपेंस होता है सैलरीज 36,000 डेबिट बैलेंस होता है, करेक्ट लिखा है। फिर इसके बाद देखिए क्रेडिटर्स, क्रेडिटर्स भी गलती है, क्रेडिटर होते हैं लाइबिलिटीज जिनका क्रेडिट बैलेंस होता है, लेकिन गलती से लिख दिया डेबिट साइड, कितना 84,000, तो उसको क्रेडिट में लिखेंगे। क्रेडिटर्स 84,000 क्रेडिट बैलेंस होगा ये हमारा। अगला देखिए बैंक, बैंक का डेबिट बैलेंस दिया है तो हम डेबिट में लिखेंगे, क्रेडिट भी हो सकता था लेकिन यहाँ पे जब कुछ नहीं बोला तो डेबिट मानेंगे। बैंक का फेवरेबल 135,000, ठीक है, 1,35,000 हो गया। फिर कैरेज इनवर्ड, कैरेज चाहे इनवर्ड हो या आउटवर्ड हो, खरीदते समय आप पे कर रहे हो या बेचते समय पे कर रहे हो, खर्चा ही है, इसलिए डेबिट ही होगा। 18,000 सही लिखा है, तो कैरेज इनवर्ड 18,000। Then हमारे पास है रेंट रिसीव्ड, इनकम है, इनकम है तो गलत साइड पे लिखा है भाई, रेंट रिसीव्ड यानी इनकम है तो क्रेडिट बैलेंस होना चाहिए 9,000 रुपए, तो रेंट रिसीव्ड 9,000 का क्रेडिट बैलेंस होगा जिसको गलती से डेबिट पे लिख दिया था, तो तीन एरर पकड़ में आ गई भाई अभी तक। डिस्काउंट अलाउड एक्सपेंस है भाई, डेबिट साइड पे लिखेंगे 6,000 रुपए, सही लिखा है डिस्काउंट अलाउड 6,000 रुपए का डेबिट बैलेंस। फिर देखिए और क्या दिया है डेबिट में, परचेजेस सही है 3 लाख रुपए एक्सपेंस होता है परचेज, डेबिट में लिखेंगे।
3 lakh rupees on the debit side. And the last debit balance is bills payable. देखिए फिर से बिल्स पेबल मतलब होता है लाइबिलिटी, आपको बिल फ्यूचर में पे करने हैं तो पे करना है तो लाइबिलिटी, और लाइबिलिटी है तो क्रेडिट साइड 60,000। तो देखिए इसने में हमें चार गड़बड़ पता चल गई कि उन्होंने डेबिट साइड पर चार चीजें गलत कर रखी थी, तब भी मैच हो गया था। आप भी एग्जाम में ऐसे ही करते हो, गलत से मैच करा देते हो। अब आते हैं क्रेडिट साइड। देखिए क्रेडिट में सबसे पहला डेटर दिया, यही गलत है। डेटर हमारा असेट होता है, इसलिए डेबिट साइड डेटर्स 45,000 का डेबिट बैलेंस होना चाहिए। अगला देखिए कैरेज आउटवर्ड भी इन्होंने कैरेज अभी बताया, चाहे इनवर्ड हो चाहे आउटवर्ड हो, खर्चा है, आप खरीदते समय पे करो चाहे बेचते समय पे करो, तो एक्सपेंस है, ये भी गड़बड़ लिखा है 15,000 रुपए, तो कैरेज आउटवर्ड 15,000 डेबिट साइड पर आएगा। अगला देखिए कैपिटल का क्रेडिट बैलेंस सही लिखा है one sixty five six hundred, one lakh sixty five thousand six hundred. Capital हमारी लाइबिलिटी होती है इंटरनल, उसको क्रेडिट में लिखेंगे। इसके बाद देखिए मशीनरी का क्रेडिट लिखा है, ये भी गड़बड़ है, असेट है मशीन हमारी 54,000, तो मशीनरी 54,000 डेबिट बैलेंस होगा, ना कि क्रेडिट बैलेंस, असेट था हमारे लिए। रिटर्न इनवर्ड, रिटर्न इनवर्ड का मतलब हो गया सेल्स रिटर्न, सेल्स होता है क्रेडिट बैलेंस तो सेल्स रिटर्न होता है डेबिट बैलेंस, ये भी गड़बड़ लिखा है भाई, सेल्स रिटर्न डेबिट में जाएगा 9,000 रुपए, रिटर्न इनवर्ड या फिर सेल्स रिटर्न 9,000 डेबिट बैलेंस होना चाहिए था। अगला देखिए इंश्योरेंस क्लेम रिसीव्ड सही है, रिसीव्ड लिखा है तो इनकम है, तो इंश्योरेंस क्लेम 12,000 क्रेडिट में जाएगा, रिसीव्ड है क्योंकि। इसके बाद ट्रेड एक्सपेंस, एक्सपेंस है, खर्चा है, तो भाई डेबिट में क्यों आया, मतलब क्रेडिट में क्यों जाएगा, डेबिट में जाएगा 18,000। ट्रेड एक्सपेंस, सारे एक्सपेंस डेबिट में, 18,000 डेबिट बैलेंस। सेल्स सही लिखा है, क्रेडिट बैलेंस होता है 4,20,000, इनकम है इसलिए क्रेडिट में जाएगा। और लास्ट फिर से देखिए गड़बड़ कर रखा है, बिल्डिंग 60,000 रुपए की असेट होती है, तो असेट है तो डेबिट में जाएगा, दैट्स इट, सारे अकाउंट कर लिए। अब आप एक बार टोटल करके चेक कर लीजिए क्या मैच कर रहा है टोटल या नहीं। आपने अब तो सही कर दिया, इन टोटल को मैच कर लीजिए भाई। तो चेक करिए, देखिए कितना आ रहा है, four lakh thirty two, five lakh ninety seven, six lakh fifty seven, six lakh sixty six, six lakh seventy, seven lakh fifty, seven lakh ninety eight, six hundred, seven lakh ninety eight thousand six hundred. और इधर का चेक करिए भाई, सिक्सटी, ठीक है, सही है, seven lakh ninety eight thousand six hundred दोनों साइड मैच कर गया। देखिए मैच भी सेम फिगर से कर रहा है, बाई चांस मैच भी seven ninety eight six hundred से ही कर रहा है, लेकिन आपने देखा कई सारी गड़बड़ थी, करीब सात से आठ ट्रांजेक्शन इन्होंने इधर से उधर मैच कराने के लिए कर दिया और आंसर बस ले आए somehow. But still this process is not correct, this method is not correct, इसलिए हम इसको सही करेंगे। तो सही किया आपने तो आपका देखिए बैलेंस मैच कर रहा है, ट्रायल बैलेंस सही आ रहा है, बट जो अकाउंट जिस जगह पर होना चाहिए था उस जगह पर आप प्लेस करोगे। समझ में आया कैसे रिकरेक्ट किया हमने Accounts को? पिछला अकाउंट जो बनाया वो गलत बना हुआ था क्वेश्चन में, उसको आपको रीड्राफ्ट करना है। एज इट इज कॉपी नहीं कर देना कि ये तो बना बनाया दिया हो एग्जाम में सर, ये तो बहुत आसान आ गया। रिकरेक्ट रीड्राफ्ट करने को अगर बोला है तो आप दोबारा सही से बनाओगे, ठीक है। आ गया समझ में? एक क्वेश्चन और देखते हैं। देखिए एक क्वेश्चन और है हमारे पास, इसमें क्या बोला है, the following trial balance prepared by an inexperienced accountant. देखिए इनएक्सपीरियंस्ड अकाउंटेंट आ गए जिन्होंने सही से काम नहीं किया। रीड्राफ्ट करिए it in a correct form, ठीक है, करेक्ट फॉर्म में इसको रीड्राफ्ट करना है। तो ट्रायल बैलेंस एक दिया, देखिए फिर से मैच तो कर रहा है लेकिन यहाँ पे मैच भी नहीं कर रहा। देखिए यहाँ पर आपका ट्रायल बैलेंस ही नहीं मैच कर रहा, आपके एग्जाम की बैलेंस शीट की तरह आ गया कि मैच ही नहीं कर रही है। तो ट्रायल बैलेंस भी ऐसा ही आया है, आपने बनाया है, हम इसको दोबारा करेक्ट करेंगे। करेक्ट करेंगे तो स्टार्ट करिए भाई, क्वेश्चन में फॉर्मेट से बनाते हैं, बहुत ही आसान है, ऐसे ही आप करते रहोगे। फॉर्मेट बनाइए जल्दी से, बिना फॉर्मेट के नहीं करेंगे, थोड़ा सा कुछ सेकेंड्स।
Trial balance as on thirty first March two thousand sixteen दिया है। Name of accounts, L F, debit balance and credit balance. हम इसको यहाँ पे एक्सटेंड कर देते हैं थोड़ा सा in case if it is needed. बाकी आ जाते हैं अपने क्वेश्चन के फॉर्मेट पे, ठीक है। देखिए क्या क्या बैलेंसेस दिए हैं। सबसे पहले हम देखेंगे लाइन से सारे Accounts को चेक करते जाएंगे, कुछ गड़बड़ होगी तो सही करते जाएंगे। कैश इन हैंड, पहले हमारे पास डेबिट बैलेंस दिए हैं तो कैश इन हैंड 5200 असेट होता है, तो कैश इन हैंड सही लिखा है, 5200 हमारा डेबिट बैलेंस होता है because it is an asset for us. अगला देखिए प्लांट एंड मशीनरी 75,000 क्या है हमारे लिए, असेट है, तो प्लांट एंड मशीनरी कितना दिया है, 54,000, 75,000, 75,000 का डेबिट बैलेंस सही दिया है। Typewriter is an asset, typewriter हमारा ऑफिस इक्विपमेंट है, असेट है, 7,400 डेबिट बैलेंस जाएगा, सही दिया था इसका बैलेंस 6,400 है, सही कर लेते हैं इसको, 6,400 हो गया। अब इसके बाद देखिए स्टॉक, ओपनिंग स्टॉक दिया है फर्स्ट अप्रैल 16 दिया है, तो हम लिखेंगे ओपनिंग स्टॉक 13,100 रुपए, सही है ये भी, स्टॉक ओपनिंग लिख दीजिए 16,100 रुपए। यहाँ डेट करेक्ट कर लीजिएगा भाई, 2016 स्टार्टिंग है तो एंड होगा 17 में, ठीक है। ओपनिंग स्टॉक हो गया सोलह, तेरह हजार एक सौ है भाई, फिगर बड़ी कंफ्यूजिंग है इस बार, तो 13,100 रुपए। अगला ट्रांजेक्शन देखिए क्या है हमारे पास, फिर है परचेजेस। परचेजेस हमारा क्या है, रेगुलर एक्सपेंस है 84,100 का, तो परचेजेस लिख देंगे भाई, एक्सपेंस है, सही लिखा है इन्होंने 84,100। Then what do we have, carriage inward and carriage outward, बताया दोनों ही एक्सपेंस होते हैं, सही लिखा है 2800 और 1600। So carriage inward and carriage outward 1800 और 2400, 16 या 24 है, 18 24 है, 28 और 16, देखिए दोनों ही गलत लिखे, 28 और 16, 2800 एंड 1600। तो कैरेज वेदर इट इनवर्ड या आउटवर्ड दोनों ही खर्चे हैं, ठीक है। फिर सन्ड्री डेटर्स देखिए ये भी सही लिखा है अट्ठारह तीन सौ। आप कहोगे सर गड़बड़ क्या है इसमें, आगे मिलेगी भाई। डेटर्स असेट हैं, अट्ठारह हजार तीन सौ रुपए का डेटर भी है। ये सारे अभी तक आपने देखिए सही लिखे हैं, ज्यादातर अच्छा बच्चा था ये, सही कर रहा था। अब आगे देखिए गड़बड़, पहली गड़बड़ आ गई, बिल्स पेबल बारह हजार रुपए का, अट्ठारह तीन सौ का वो था, बारह हजार रुपए का जो बिल्स पेबल है ये हो जाएगा क्रेडिट में। Bills payable is a liability for us, इसलिए हम इसको क्रेडिट साइड में लिखेंगे। रेंट पेड फिर से सही है, देखिए रेंट पेड हमारा एक्सपेंस होता है नौ हजार छह सौ रुपए, इसलिए डेबिट होगा, नौ हजार छह सौ रुपए डेबिट में जाएगा। फिर आप देखिए अगला ट्रांजेक्शन दिया वेजेस, ये भी सही है, एक्सपेंस है चार हजार पांच सौ रुपए का, वेजेस चार हजार पांच सौ रुपए का वेजेस है, डेबिट में जाएगा, सही लिखा है। Then what do you have, rent paid sixteen thousand five hundred था and, uh, wages sixteen thousand five hundred, sorry wages is sixteen thousand five hundred, इसको करेक्ट कर लेते हैं सिक्सटीन फाइव हंड्रेड। फिर हमारे पास एडवर्टीजमेंट है, advertisement again is an expense, इसलिए डेबिट साइड पर रहेगा, सही लिखा हुआ है। And the last one is discount received, again ये भी गलत हो गया, discount received is a income three thousand two hundred, तो इनकम है तो इसलिए क्रेडिट में जाएगी, डिस्काउंट रिसीव्ड थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड। तो दो गड़बड़ हुई है डेबिट साइड पर, एक तो उन्होंने बिल्स पेबल लिख दिया और एक डिस्काउंट रिसीव्ड को लिख दिया है तीन हजार दो सौ। तो सिर्फ दो गड़बड़ आई डेबिट साइड पर, क्रेडिट में चेक करते हैं। Bank overdraft is a liability, सही लिखा है, बैंक ओवरड्राफ्ट सोलह हजार चार सौ रुपए लाइबिलिटी है, इसलिए करेक्ट साइड पे लिखा है। कैपिटल भी सही लिखा है, लाइबिलिटी है पचास हजार रुपए की, कैपिटल फिफ्टी थाउजेंड, ये भी क्रेडिट में जाएगा, सही लिखा हुआ है। Then देखिए हमारे पास क्या है, goodwill, goodwill is an intangible fix asset, asset है इसलिए डेबिट में जाएगा आठ हजार रुपए, तो गुडविल आठ हजार रुपए डेबिट में जाना चाहिए। ये गड़बड़ की उन्होंने पहली क्रेडिट साइड की, ये गड़बड़ आई तो एक गड़बड़ निकली। क्रेडिटर्स आठ हजार दो सौ सही लिखा है, लाइबिलिटी होते हैं एट थाउजेंड टू हंड्रेड करेक्ट है। फिर इसके बाद दिया है सेल्स, सेल्स का भी बैलेंस सही लिखा है, इनकम होती है हमारे लिए, क्रेडिट बैलेंस एक लाख साठ हजार रुपए, One lakh sixty thousand. Then return inward, return inward का मतलब है सेल्स रिटर्न, सेल्स क्रेडिट होती तो रिटर्न इनवर्ड डेबिट होता है, तो डेबिट साइड पर जाएगा। इसको आगे बढ़ाते हैं, return inward, return inward debit side पर जाएगा। कितना है भाई? 2400 रुपए का, क्योंकि सेल्स क्रेडिट होती है तो सेल्स क्योंकि इनकम है, रिटर्न इनवर्ड हो गया तो एक्सपेंस हो गया, लॉस हो गया। फिर आएगा ड्राइंग्स, ड्राइंग्स हमारा डेबिट बैलेंस होता है, इन्होंने क्रेडिट में लिखा, ये भी गड़बड़ लिखा है, 2120, 2120, ये दोनों गड़बड़ हो गए। देखिए यहाँ पे ये भी गड़बड़ आया और ये भी गड़बड़ किया, दोनों गड़बड़ किए। And last investment, investment again in as asset होता है हमारा, 4000 रुपए का असेट है तो क्रेडिट साइड पे नहीं आना चाहिए, डेबिट में आना चाहिए, 4000। तो आपने देखा अब सारे ट्रांजेक्शन हो गए हमारे पास, इसमें कोई प्रॉब्लम आई? सारे जो भी एरर थे हमने इधर 4 एरर और इधर 2, यानी टोटल 6 ट्रांजेक्शन के एरर की थी, उसकी वजह से बैलेंस मैच नहीं कर रहा था। अब आप देखेंगे दोनों साइड हो गया है, दोनों साइड का एक रफली टोटल निकाल लीजिए भाई, क्या टोटल निकलेगा देखिए, क्या ये मैच कर रहा है? मैच कराइए भाई, दोनों साइड का टोटल देखिए कितना आ रहा है। डेबिट साइड में मैच कराइए पहले, देखिए डेबिट साइड का बैलेंस पहले हम क्रेडिट लिख लेते हैं, 12,000 प्लस 3,200 प्लस 16,400 प्लस 50,000 प्लस 8,200 और प्लस 1,60,000, तो कितना आ गया 249,800। So credit balance is 2,49,800। Now will see the debit balance. Debit balance एक बार चेक कर लीजिए सारे, 5,200 प्लस 75,000 प्लस 6,400 प्लस 13,100 प्लस 84,100 प्लस 2,800 प्लस 1,600 प्लस 18,300 प्लस 9,600 प्लस 16,500 प्लस 4,500 प्लस 8,000 प्लस 2,400 प्लस 2,120 एंड प्लस 4,000। तो ये हमारे पास क्या आ गया 253,600। अब आप देखोगे डेबिट साइड का आ गया 2,53,620।
अब आप देखोगे मैच ही नहीं कर रहा। अब तो सर ने भी कर दिया सारा सही, तब भी मैच नहीं कर रहा। कितने से ने मैच कर रहा है भाई, इसको डिफरेंस निकालो भाई, कितना डिफरेंस आएगा। और ये डिफरेंस के लिए आपको क्या बताइए, क्या ट्रांसफर करेंगे, जितना भी डिफरेंस आएगा। अगर हमारे कहने पे भी मैच नहीं कर रहा है, सर आपने कराया तब भी मैच नहीं कर रहा, तो सर कोई मैजिशियन तो बैठे नहीं है भाई, हम समझा देंगे, ठीक है। अब इसको देखिए मैच नहीं कर रहा तो कितने से मैच नहीं कर रहा, आप देखिए twenty three thousand eight hundred and twenty rupees से मैच नहीं कर रहा, आप कितना भी एफर्ट लगा लो। तो ऐसे में आप क्या करोगे, इसको मैच कराने के लिए जो डिफरेंस आ रहा है किस साइड आ रहा है, क्रेडिट साइड कम है तो क्रेडिट साइड पे थ्री एट टू जीरो आप लिख दोगे और क्या कर दोगे इसको सस्पेंस अकाउंट के नाम से, कि सस्पेंस अकाउंट में इतना बैलेंस हमारा रह गया। तो सस्पेंस अकाउंट हमने डाल दिया क्योंकि मैच नहीं कर रहा था भाई, हमने मेहनत कर ली तब भी मैच नहीं कर रहा। तो इस क्वेश्चन में आपका सस्पेंस अकाउंट अराइज होगा और तब जाके आपका ट्रायल बैलेंस मैच करेगा कितने से, two lakh fifty three thousand six twenty. तो टू फिफ्टी थ्री सिक्स ट्वेंटी से आपका बैलेंस मैच करेगा, लेकिन कब मैच करेगा, जब आप क्रेडिट साइड पर सस्पेंस अकाउंट ओपन करोगे, कि सस्पेंस अकाउंट का क्रेडिट बैलेंस शो करोगे, ठीक है। तो ये समझ में आ गया, हम इनकरेक्ट ट्रायल बैलेंस को पहले हमने प्रिपेयर कराया, तो पिछला क्वेश्चन जो हमने किया इसमें इनकरेक्ट ट्रायल बैलेंस को मैच कराने पर ट्रायल बैलेंस मैच कर गया, कोई सस्पेंस की जरूरत नहीं पड़ी, टैली हो गया। लेकिन अगला क्वेश्चन जब किया तो यहां पर भी इनकरेक्ट ट्रायल बैलेंस था, लेकिन उसको जब करेक्ट किया तो मैच नहीं कर रहा था, और मैच ना करने पर हम क्या करेंगे, जितना भी डिफरेंस बचेगा इधर डेबिट और क्रेडिट साइड उसको ट्रांसफर कर देंगे, और किस नाम से ट्रांसफर करेंगे, सस्पेंस अकाउंट से, सो that आपका अकाउंट टैली कर जाए। तो इतना था हमारे लिए ट्रायल बैलेंस में। I hope आपको समझ में आ गया होगा। एक दो एडजस्टमेंट रह जाती, जैसे क्लोजिंग स्टॉक, क्लोजिंग स्टॉक पे स्पेशली ध्यान दीजिएगा। अगर क्लोजिंग स्टॉक के लिए बोला गया है स्टॉक अगर एडजस्टेड है तब तो वो ट्रायल बैलेंस में आएगा debit side of trial balance, लेकिन अगर ट्रायल बैलेंस के बाहर दिया है या क्वेश्चन के बियॉन्ड दिया है और आपको कुछ नहीं बोला, तो आप हमेशा मानोगे कि closing stock is not adjusted, और एडजस्टेड नहीं है इसलिए will not be recorded in trial balance, तो इसलिए ट्रायल बैलेंस में ये रिकॉर्ड ही नहीं किया जाएगा। तो क्लोजिंग स्टॉक अगर एडजस्टेड दिया है, आपको इंफॉर्मेशन दी है कि ये एडजस्टेड है, तब तो आप रिकॉर्ड करोगे, नहीं दिया है तो आप रिकॉर्ड नहीं करोगे ट्रायल बैलेंस में, ठीक है। तो इसीलिए क्लोजिंग स्टॉक किसी भी क्वेश्चन में हमने यूज नहीं किया क्योंकि ज्यादातर वो अनएडजस्टेड होता है।
समझ में आ गया? तो trial balance चैप्टर आपका कवर हो गया है, trial balance समझ में आ गया होगा I hope. Will start with the next chapter in the next video. Till then keep smiling, keep studying, take care, bye bye, thank you so much.